Hello everybody, welcome back to my channel 777 Soul Tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ टॉपिक है नेक्स्ट थ्री डेज आपकी लाइफ के कैसे जाएँगे, ठीक है। आने वाले तीन दिनों में आपकी लव लाइफ, आपका वर्क, हेल्थ, आपका मूड कैसा रहेगा, ये सारी बातें मैं पता करूँगी, ठीक है। तो नेक्स्ट थ्री डेज़ के लिए प्रेडिक्शन है। जब भी आप इस रीडिंग तक पहुँचें तो उससे नेक्स्ट थ्री डेज़ का ये रीडिंग होगा, ठीक है। और ये जनरल रीडिंग है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. जो पार्ट आपके साथ रेजोनेट होता है आप उसको रखना, बाकी को इग्नोर कर देना। और अगर पूरी रीडिंग आपके साथ मैच हो जाती है तो वेल एंड गुड है, ठीक है। और ये रीडिंग टाइमलेस है, आप जब भी यहाँ पहुँचे आराम से देखिए, ये आपकी हेल्प कर सकती है रीडिंग। चलिए अब देख लेते हैं आने वाले तीन दिन कैसे रहने वाले हैं आपकी लाइफ में। और वैसे भी आज आ, कल फुल मून भी है, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या होने वाला है, नेक्स्ट थ्री डेज कैसे जाएँगे आपकी लाइफ में। ओके, दो कार्ड्स आए एक साथ, four of pentacles and strength card आया है। Okay, we have ten, oh wow, फिर से दो कार्ड्स आए हमारे पास, पेज ऑफ कप्स और टेम्परेंस का कार्ड है। हम्म, we have nine of wands. Okay, ऐसा लग रहा है कि ये रो पूरा लव लाइफ डिस्क्राइब कर रही है। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, सैजिटेरियस और लियो बहुत स्ट्रांग दिख रहा है मुझे यहाँ पर। Okay, queen, queen of cups, Cancer, Scorpio and Pisces. We have two of pentacles, we have hanged man, Pisces, Ace of Swords, we have Chariot, Cancer, we have Six of Pentacles, the Wheel of Fortune, Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius, Pisces and Cancer. बहुत स्ट्रॉन्ग साइन दिख रहे हैं ये सारे मुझको। ओके, कार्ड्स मैंने निकाल लिए। हर्मिट, विर्गो भी आ गया यहाँ पर। गाइस, फिलहाल जो साइन बताएँ वो तो यहाँ है ही, एलिमेंट्स यहाँ सारे हैं, साइन भी यहाँ सारे हैं, लेकिन जो मेजर थे ना वो मैंने आपको बता दिए। कौन कौन से बताए हैं? Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius and Sagittarius and Pisces और कैंसर, ठीक है। ये साइन मुझे बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं यहाँ पर।
देखिए, आपकी लव लाइफ में कुछ न्यू होगा और कुछ नया कैसे होगा, ये कुछ टेलीपैथिकली होगा। आपके सोल का यूनियन हो सकता है आपके पार्टनर के साथ, हो सकता है कि आप सोल लेवल पर अपने पार्टनर को फील करने वाले हैं आने वाले 3 दिनों में। ये जो आपका अकेलापन है ये कुछ हद तक दूर हो जाएगा। काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी आप गेन करने वाले हो आने वाले 3 दिनों में, specially in your love life. I know 4-5 दिन जो अभी गए हैं ये आपके बहुत हैवी थे, इसमें आपने काफ़ी खुद को अकेला फील करा है और मैंने आप लोगों को रीडिंग में बता भी दिया था कि आपके पार्टनर आपसे डिस्कनेक्ट होने वाले हैं, ठीक है। मैंने ये बात आप लोगों को बोली थी, अपने शायद दूसरे चैनल पर मैंने बोली थी जिसका नाम है 777 Tarot, ठीक है। अगर आपको नहीं पता मेरे उस चैनल का नाम तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी है, आप वहाँ पर क्लिक कीजिए, आप मेरे चैनल पर पहुँच जाएंगे और अगर आप चाहें तो वहाँ पर मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। ओके, प्रमोशन हो गया ये तो। <laughs> जी, तो मैंने बताया था रीडिंग में कि आ, कुछ टाइम के लिए आपके पार्टनर डिस्कनेक्ट हो जाएंगे, आप लोगों से बात नहीं करेंगे या फिर बिल्कुल ही ना मतलब डिस्कनेक्ट हो जाएंगे, ना सोशल मीडिया पर एक्टिव रहेंगे, ना कोई टेलीपैथिकली आपको साइन देंगे, कुछ नहीं, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है भले ही आपके पार्टनर ने कनेक्शन ख़त्म कर दिया हो, वो परेशान हो गए हों, डिस्टर्ब हो गए हों, लेकिन डिवाइन ने ना आपका कनेक्शन टूटने नहीं दिया। उन्होंने आपको कुछ ना कुछ नंबर, साइन, कुछ ना कुछ बताया, भेजा, जिससे कि आपके माइंड में आप गिव अप ना करें, आपका ये कंसंट्रेशन बना रहे इस कनेक्शन पर, ठीक है। डिवाइन का कुछ ना कुछ योगदान रहा है इन 4-5 दिनों में, बहुत ज़्यादा रहा है गाइस, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट, आपको स्ट्रेंथ दी डिवाइन ने, आपको इस कनेक्शन को ऐसे बंद मुट्ठी में, ठीक है, ताकि आप रख पाएँ, आप अपनी होप ना खो दें इस कनेक्शन में। इस चीज़ पर डिवाइन ने आपको बहुत ज़्यादा गाइड किया है। और मैंने अपनी रीडिंग में आपको बताया भी था कि 3, 4, 5, 6 दिन आपकी लाइफ के थोड़े से you know आप पैनिक रहोगे बिकॉज आपके पार्टनर डिस्कनेक्ट होने वाले हैं और आप रहे भी हो अकेले। लेकिन अब न्यू बिगनिंग के चांसेस हैं। अब क्योंकि न्यू बिगनिंग के साथ टेम्परेंस का कार्ड है, ये मुझे क्लियर बता रहा है कि आपका टेलीपैथिक कनेक्शन फिर से बनेगा, ठीक है। आप टेलीपैथिकली कम्युनिकेशन करना स्टार्ट कर दोगे, आपके पार्टनर का विश्वास बढ़ने वाला है इस कनेक्शन को लेकर। आपका तो बढ़ ही रहा है डे बाय डे, लेकिन आपके पार्टनर की तरफ से ना मैं बहुत पॉजिटिव एनर्जी आपकी तरफ आते हुए देख रही हूँ, क्योंकि इसको काफ़ी रिग्रेट भी होगा कि मैंने अपने पार्टनर को क्यों अकेला छोड़ दिया, मैंने अपने पार्टनर से क्यों डिस्कनेक्ट होना चाहा, और वो सच में आपको कॉन्टैक्ट करने इसके मन में आएगा कि आपको कांटेक्ट करें, आपसे बात करें, और ये सारी की सारी चीज़ें होंगी, हकीकत में होंगी, लेकिन कैसे होंगी? टेलीपैथिकली। हो सकता है कि ये पार्टनर आपके ड्रीम में आ जाए, हो सकता है कि ये पार्टनर की तरफ से आपको काफ़ी नंबर्स, पैटर्न्स और साइन वगैरह दिखने शुरू हो जाए, ठीक है। इस तरीके से आपका कनेक्शन बनेगा। तो आपको बहुत पॉजिटिव एनर्जी फील होने वाली है इस कनेक्शन से लेकर, ठीक है, और अपने पार्टनर से लेकर।
अगर मैं आपके वर्क एरिया की बात करूँ गाइज, अभी भी आप स्टक हो, अभी भी आप देखो मेहनत तो करते हुए दिख रहे हो, एस ऑफ सोर्ड्स है, काफ़ी नए नए तरीके, नई नई चीज़ें अप्लाई कर रहे हो, बहुत हद तक अपने आप को मोटिवेट खुद भी करने की कोशिश कर रहे हो, कॉन्टिन्यूसली सोच रहे हो क्या करूँ क्या ना करूँ। भले ही आपकी पोजीशन एकदम उल्टी है लेकिन स्टिल आपका माइंड एक्टिव है, ठीक है। आप स्ट्रैटेजी बना रहे हो, उस पर इम्प्लीमेंट करने की सोच भी रहे हो। राइट नाउ मुझे ऐसा लग रहा है आप बहुत सॉफ्ट हैं, आप ना उतने ज़्यादा डेडिकेशन के साथ काम नहीं कर पा रहे हो जितना आपको अभी चाहिए। हो सकता है सर्कमस्टांसेस ही ऐसे हैं कि आप प्रॉपर, you know अटेंशन नहीं दे पा रहे हो या फिर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन आप कोशिश तो बहुत कर रहे हो, लेकिन still guys you need to do lot of hard work to achieve your goal, seriously to be honest, because जो पोजीशन मैं आपकी देख रही हूँ, इस पोजीशन में कोई भी इंसान अच्छे से काम नहीं कर सकता, ठीक है। इसको आपको चेंज करना पड़ेगा। ओवर थिंकिंग बंद करके जितने भी प्लान आप बना लिए हैं उन पर इम्प्लीमेंट करना शुरू करो और फिर देखो आने वाले 3 दिनों में आपके पास कुछ ना कुछ आइडिया, कुछ ना कुछ सक्सेस मैं आते हुए देख रही हूँ, कुछ ना कुछ वे आते हुए देख रही हूँ जिससे कि आप स्टैंड उसके लिए लोगे, उन काम को करोगे और आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। बिकॉज व्हील ऑफ फॉर्चून आपके साथ है आने वाले 3 दिनों में। You have your good luck, you, you have your good luck guys. और विद द चैरियट कार्ड मुझे लगता है कि सक्सेस आप तक पहुंचेगा 100%, ठीक है। तो ये सक्सेस पहुंचेगा। अगर मैं आपकी, अ, मूड की बात करूं तो बहुत सही रहने वाला है आने वाले 3 दिनों में। काफ़ी रिलैक्स फील करोगे, अंदर से खुशी मिलेगी आपको, ठीक है। ऐसा भी मैं देख रही हूँ। आप जो भी सोच रहे हो वो बहुत बड़ा है, बहुत बड़ी, अ, एक टारगेट कह लीजिए, ठीक है। अचीव करना इतना ईजी नहीं है, ठीक है। इससे रिलेटेड आपको मुझे लगता है ड्रीम भी आते हैं और आप थोड़े से घबराए हुए हैं अपने ड्रीम में, अपने पर्पस को लेकर। वो इसीलिए हो रहा है because you are in hangman position, इसीलिए ऐसा हो रहा है। अदरवाइज देखो यू, यू आर केपेबल, आप केपेबल हैं, you are, you have enough knowledge, ठीक है, एक्सपीरियंस है, आप कर सकते हो। नीड क्या है यहाँ पर कि आप प्रॉपर बैलेंस बनाइए और उस पर अमल करना शुरू कर दीजिए। अगर नहीं करोगे तो फिर तो डिले होगा ही होगा ना। गुड लक है, जितना एफर्ट्स लगाओगे वो काम करेंगे, ठीक है। हेल्थ के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है ध्यान रखिए, हेल्थ पर ध्यान दीजिए। आपने सारी एक्टिविटीज़ अभी मुझे जो दिखाई दे रहा है आपने स्टार्ट तो कर दी थी एक्टिविटीज़, जो भी योगा थी या आप वॉक पर जाने लग गए थे, पर आपने अब फिर से बंद कर दिया है। हो सकता है कि गर्मी बहुत बढ़ गई है इसलिए ऐसा कर रहे हो, बट अगर गर्मी लगती है तो गाइस मॉर्निंग में जाओ, इवनिंग में जाओ, ठीक है, या फिर जिम चले जाओ। जिम में तो एसी वगैरह सब होता है। अगर आपको डॉक्टर ने एडवाइस दी है कि आपको एक्सरसाइज करनी है तो आपको करनी चाहिए। आई नो बहुत सारी चीज़ें जब एक साथ हो जाती हैं तो नहीं बैलेंस बन पाता, बट यही तो आपके चैलेंजेस हैं, आपको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। थोड़ा वॉक कीजिए, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
ठीक है? मेंटेन तो करना पड़ेगा आपको अपना लाइफस्टाइल अच्छे से। ये चीज़ें आपके लिए आ रही है गाइस, ये गाइडेंस है, तो आप जल्दी ही अपने गोल्स को अचीव कर सकते हो। आपकी लाइफ में प्रॉपर बैलेंस ही बन नहीं पा रहा है, आप कोशिश तो कर रहे हो बनाने की ये चीज़, लेकिन बन नहीं पा रही है। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में आप कर लोगे, बिकॉज मुझे बहुत चीज़ें दिख रही है। सबसे पहली बात है टेम्परेंस का कार्ड, जो कि मुझे बता रहा है कि आप अपनी हीलिंग पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करने वाले हो। आपके साथ द व्हील ऑफ फॉर्चून है, जो भी आप एफर्ट्स लगाओगे वो वर्क करेंगे। फिर हमारे पास है चैरियट का कार्ड, जो कि मुझे बता रहा है कि सक्सेस आपके पास आ रहा है। तो ओवरऑल ये थ्री डेज आपकी लाइफ में बेस्ट साबित होने वाले हैं। खुद पर भरोसा रखिए, काम करते रहिए, थोड़ा सा इमोशनल लेवल पर ना सोचकर प्रैक्टिकली सोचिए, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आने वाले तीन दिनों के लिए अगर कोई एडवाइस आ रही है तो मैं वो देख लेती हूँ आपके लिए। फिलहाल कल सुपर मून है, फुल मून का डे है। ओ wow, we have card a time for healing. आपको अपनी हीलिंग पर फोकस करना है गाइस, अभी तो हीलिंग का ही टाइम है आपके लिए। ओ wow, we have full moon in Sagittarius, wonderful. Look at the bigger picture, सोचने का नजरिया बढ़ा दो, ये गुड लक का साइन है आपके लिए, ठीक है। Bring love into the situation, अपनी ही सिचुएशन में जैस, जैसी भी आपकी सिचुएशन है, प्यार करो खुद से, अपने आप को इम्पोर्टेंस दो, खुद से प्यार करना सीखो किसी भी हालत में। एंड नेगेटिविटी को बिल्कुल रिलीज कर दीजिए। What do you need to release? You need to release negativity. Full moon in Pisces, यहाँ पर आपको बोल रहे हैं कि आपको प्रॉपर बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, स्पिरिचुअलिटी भी और प्रैक्टिकलिटी भी, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेट्स सी इन तीन दिनों में डिवाइन आपको क्या एडवाइस देने वाला है, यहाँ से क्या कौन सा कार्ड आपके लिए आने वाला है, ये भी एक बार हम देख लेते हैं। Mother Mary, love and peace, let go of the need to be right. Sometimes हमें खुद को सही साबित करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज डिवाइन को सब कुछ पता है, आपके भगवान को सब कुछ पता है। तो आप खुद को सही साबित करने में अगर आपको अपनी एनर्जी वेस्ट करनी पड़ रही है, झगड़े हो रहे हैं, अगर आपको अपने आप को प्रूव करना है, तो आप उसको रहने दो, आप उसको लेट गो कर दो, because divine knows everything about you and about your situation, ठीक है। चूज पीस, आपको पीस चूज करनी है। Mother healing is possible at this time. Mother healing यानी कि मदर मैरी आपके साथ हैं, आपकी हीलिंग में आपको सपोर्ट कर रहे हैं, और ये आपके साथ तभी हैं जब आप लव और पीस में होगे। अपनी पैनिक सिचुएशन को बिल्कुल पीसफुल बना दीजिए, ये आपके हाथ में है, ओके। तो आपकी लाइफ बेटर हो जाएगी और आने वाले तीन दिन और ज़्यादा ब्यूटीफुल हो जाएंगे आपके लिए, okay guys. This is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो ये रीडिंग। अगर आपके साथ ये रीडिंग रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।